From chapter number 43, Beta lactam antibiotics and other cell wall synthesis inhibitors. So let's start the video without wasting our time. तो सबसे पहले यहाँ से आपने bacterial cell wall synthesis inhibitors जो हैं इनके क्लासिफिकेशन करनी है। Penicillins की सेपरेटली क्लासिफिकेशन पूछी जाती है, Cephalosporins की वैसे क्लासिफिकेशन नहीं पूछी जाती, लेकिन इसकी first second third fourth generation के जो ड्रग्स हैं ना उनके नेम्स पूछे जाते हैं। फॉर एग्जांपल वो पूछते हैं कि थर्ड जनरेशन Cephalosporins के आप नेम्स लिखें, ठीक है। तो आपने नेम्स इनके अच्छे से करने हैं। उसके बाद Penicillins की क्लासिफिकेशन अच्छे से करनी है और उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर penicillin के कुछ पॉइंट्स मैंने लिखे हुए हैं। बैक्टीरिसाइडल होती हैं, सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर्स होती हैं, रिलीज्ड बाय यूरिन, और इनकी सिक्रीशन को प्रोबेनिसिड इनहिबिट कर देता है, ये आपने करना। और ये क्रॉस करते हैं ब्लड ब्रेन बैरियर को जब मेनिंजेस इन्फ्लेम्ड होती हैं। बस आपने इसके फार्माकोकाइनेटिक्स में ये 4 थिंग्स याद रखनी है, एक्स्ट्रा आपने नहीं करना, ठीक है। और other cell wall synthesis inhibitors जो हैं उनके नेम्स यहाँ पर लिखे हुए हैं, उनके नेम्स भी पूछे जाते हैं। Penicillin एंड Cephalosporins के अलावा कौन से सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर हैं, तो वो हैं aztreonam, carbapenems, vancomycin, fosfomycin, bacitracin, cycloserine and daptomycin. उसके बाद mechanism of action and resistance की बात करें तो ये दोनों Uhs हैं, सेपरेटली ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आपने इनकी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन भी करनी है, ठीक है। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के लिए आपने ATP word याद रखना है, ए से ऑटोलिसिस, टी से ट्रांसपेप्टाइडेशन इनहिबिट करता है एंड पी से penicillin बाइंडिंग प्रोटीन्स के साथ अटैच होता है और पॉलीमराइजेशन करता है, ठीक है, ऑफ पेप्टिडोग्लाइकेन। उसके बाद आपने इनके क्लिनिकल यूजेस भी करने हैं, ये भी एक सेपरेटली क्वेश्चन यूक्यू पूछा जाता है, लेकिन आपने क्लिनिकल यूजेस इस तरह नहीं करना, सारा याद नहीं करना, बल्कि 2 to 3 classification of penicillin. For example narrow spectrum drugs जो हैं उनकी सब 1 से 2 याद रखनी है आपने, जैसा कि सिफिलिस में यूज़ होता है और ओरोफेरेंजियल इन्फेक्शन में बस। उसके अलावा कौन से बैक्टीरिया होते हैं, gram positive cocci, gram negative cocci, बस इतना आपने याद रखना है। इनके स्पेक्ट्रम सारे डिटेल से याद नहीं करने। इसी तरह वेरी नैरो स्पेक्ट्रम के भी आपने ऐसे ही करना है, ठीक है, और वाइडर स्पेक्ट्रम के भी आपने जस्ट क्लिनिकल यूजेस करने हैं। उसके बाद पिपरासिलिन एंड टिकारसिलिन, ये भी इनके लिए आप कैप्ट वर्ड याद रख लें, ठीक है। के से क्लेबसियाला, पी से सुडोमोनास एंड ई से एंटेरोबैक्टर। और उसके बाद टॉक्सिसिटी जो है इनकी Uhs में पूछी जाती है, वैसे 1 से 2 मरतबा आई है Uhs में, तो ये आप कर लीजिएगा, इतनी इंपॉर्टेंट यानी कि इतनी मुश्किल नहीं है। एलर्जिक रिएक्शंस करते हैं और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल प्रॉब्लम्स। तो उसके बाद Cephalosporins की बात करते हैं। Cephalosporins की फार्माकोकाइनेटिक्स इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है इनकी, लेकिन हर जनरेशन की 2 to 3 drugs आपने याद रखनी है क्योंकि वो पूछी जाती हैं सेपरेटली, ठीक है। इनका mechanism of action same to same penicillin की तरह ही होता है, तो उसके लिए इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आपने जैसे इसके क्लिनिकल यूजेस करने हैं अच्छे से और हर जनरेशन की ड्रग्स के नेम्स करने हैं, ठीक है। इनकी टॉक्सिसिटी भी पूछी जाती है, इंपॉर्टेंट है, ये भी आपने अच्छे से करनी है, ठीक है। और उसके बाद other beta lactam antibiotics से एज सच यूक्यू पूछा नहीं जाता है, लेकिन यहाँ से MCQs पूछे जाते हैं। फॉर एग्जांपल एक बंदा penicillin से सेंसिटिव है तो उसे कौन सा ड्रग देंगे, एस्ट्रियोनैम या इमिपिनैम, इस तरह के ड्रग्स देंगे, या फिर फ्लोरोक्विनोलोन से कोई और ड्रग देंगे। तो इस तरह के क्वेश्चन MCQs में पूछे जाते हैं, SCQs में नहीं आता। तो इनके आपने सेफ साइड पर रहने के लिए मैकेनिज्म ऑफ एक्शन और 1 से 2 इनके क्लिनिकल यूजेज याद कर लीजिएगा, ठीक है। इमिपिनैम का भी यही करना, लेकिन इसके लिए एक इमिपिनैम से एक क्वेश्चन आता है कि इमिपिनैम के साथ हम सिलास्टेटिन को क्यों देते हैं, ठीक है। तो वो ये 3 to 4 last lines हैं इस पैराग्राफ की, आप कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इनके क्लिनिकल यूजेस भी आप कर लीजिएगा, और इसके अलावा आपने यहाँ से कुछ नहीं करना, ठीक है। उसके बाद बीटा लैक्टमेज इनहिबिटर्स जो हैं वो किस तरह के होते हैं, ये सेपरेट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनके नेम्स क्या हैं और ये कौन से बैक्टीरिया के अगेंस्ट यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो ये आपने करना है। उसके बाद अदर सेल वॉल और मेम्ब्रेन एक्टिव एजेंट्स जो हैं ये आपने इनके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन और क्लिनिकल यूजेज ही करने हैं ऑफकोर्स। Vancomycin जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसके बारे में आपने एक बात याद रखनी है कि it is the most powerful antibiotic ever known, ठीक है। और ये ड्रग ऑफ चॉइस है MRSA and PRSV के लिए, ठीक है। और इसको डिफिसाइल कोलाइटिस में भी हम यूज़ करते हैं। बस इसका आपने इतना ही याद रखना है। और इसके साइड इफेक्ट्स हैं, रेड मैन सिंड्रोम और फ्लशिंग करता है बस। उसके बाद फॉस्फोमाइसिन का जस्ट आपने क्लिनिकल यूज़ करना है, UTIs में इसको हम यूज़ करते हैं, ठीक है। और इसके अलावा इसका आपने मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, बेसिट्रेसिन का भी mechanism of action and one clinical use और टॉक्सिसिटी। साइक्लोसेरिन का भी इसी तरह आपने करना और Daptomycin का भी। Daptomycin का आपने ये याद रखना है कि Vancomycin रेजिस्टेंट पेशेंट्स में हम Daptomycin देते हैं।